मित्रों नमः संस्कृताय। Sanskritganga दारागंज प्रयागराज से मैं SarwagyaBhooshan और आप लोग जो UPTET की परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं उसमें फरवरी 2014 में प्राथमिक स्तर में एक प्रश्न पत्र आपसे आया था। कक्षा 1 से 5 की जो परीक्षा थी प्राथमिक स्तर की, उसमें फरवरी 2014 में एक पेपर था UPTET Sanskrit का, जिसमें 30 प्रश्न थे। आज मैं उनकी व्याख्या लेकर के आपके सामने उपस्थित हूँ। जिनके पास गुरुमंत्र नाम की पुस्तक है वो उसे देख सकते हैं, वो Vyakhyatmak Hal है, Sanskritganga द्वारा प्रकाशित है। और नहीं भी है तो आपको इस स्लाइड के माध्यम से वो सारे प्रश्न दिए जा रहे हैं, उसकी व्याख्या दी जा रही है। और इस उद्देश्य के साथ कि इसी प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। तो पहला प्रश्न था कि शिक्षण में नैदानिक परीक्षण की आवश्यकता होती है छात्र की पारिवारिक आय की जांच करने के लिए, कि स्वास्थ्य परीक्षण के लिए, कि छात्र की विषयगत कमजोरियों को दूर करने के लिए, या डी विकल्प में था कि छात्रों में प्रतिस्पर्धा की भावना का विकास करने के लिए। तो आप सब जानते होंगे कि नैदानिक परीक्षा व्यक्ति में किसी प्रकार की असामान्यता या अयोग्यता, कमजोरी, अक्षमता या व्यतिक्रम की ठीक पहचान निदान अथवा नैदानिक परीक्षा यानी डायग्नोस्टिक टेस्ट कहलाती है। अब शिक्षण के संदर्भ में छात्र कमजोर क्यों हैं, इसके कारण व कठिनाइयों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जो परीक्षण किया जाता है वह निदानात्मक परीक्षण कहलाता है। तो निदानात्मक परीक्षण का मुख्य उद्देश्य छात्र की कमजोरियों का पता लगाना है। इसलिए आप सी वाले विकल्प को सही कर लीजिए कि पूछा है सवाल कि शिक्षण में नैदानिक परीक्षण की आवश्यकता क्यों होती है, तो उत्तर हो जाएगा छात्र की विषयगत कमजोरियों को दूर करने के लिए। ठीक हो गया। अब दूसरा सवाल है कि कक्षा शिक्षण में सबसे आवश्यक शिक्षण सामग्री कौन सी है। जब आप क्लास में पढ़ा रहे होते हैं उस समय सबसे आवश्यक शिक्षण सामग्री कौन सी है? रेडियो, की चार्ट, की श्यामपट, की ग्रामोफोन। तो ये कोई बताने की बात नहीं है। जब आप क्लास में शिक्षण कर रहे हैं उस समय सबसे आवश्यक सामग्री श्यामपट ही होगी। क्यों? क्योंकि श्यामपट शिक्षण संस्था में उतना ही आवश्यक है जितना कि डेस्क, बेंच, कुर्सी, मेज, रजिस्टर या अन्य वस्तुएं। अब ये शिक्षा का सबसे सस्ता और महत्वपूर्ण साधन है। श्यामपट शिक्षण का अभिन्न अंग है, अर्थात शिक्षण बिना श्यामपट के हो ये थोड़ा सा असंभव लगेगा। श्यामपट पर लिखे अक्षर स्पष्ट होने चाहिए। श्यामपट कार्य में स्वच्छता होनी चाहिए। जो लोग बीएड किए हैं या बीटीसी किए हैं वो लोग श्यामपट की महत्ता को बहुत अच्छे से समझते होंगे। अक्षरों का सीधा होना आवश्यक है। श्यामपट पर समानांतर पंक्तियां यानी सीधी लाइन होनी चाहिए। इसका उद्देश्य ये है कि बच्चों के ध्यान को आकर्षित करना या रुचि पैदा करना, कक्षा में अनुशासन बनाना, कठिन अंशों को समझाने में श्यामपट बहुत सहायक है। इस प्रकार से कक्षा शिक्षण में सबसे आवश्यक शिक्षण सामग्री कौन सी है, जब यह सवाल आपसे पूछा गया हो तो आपको श्यामपट पर सही उत्तर लगाना है।
तीसरा प्रश्न है कि लेखन शिक्षण में प्रतिलेख का क्या तात्पर्य है? तो आप चार विकल्प आपके सामने हैं कि लेखन शिक्षण में प्रतिलेख का तात्पर्य है पुस्तक से कुछ अंश को देखकर लिखना, कि अध्यापक बोलता है छात्र लिखता है, कि एक छात्र बोलता है अन्य छात्र लिखते हैं, कि स्मरण के आधार पर लिखना। तो मित्रों आप सब जान लें कि लेखन के प्रकार है अनुलेख, प्रतिलेख और श्रुतिलेख। तो प्रतिलेख का मतलब वो होता है, यहाँ प्रतिलेख से सवाल पूछा गया है, प्रतिलेख का मतलब होता है प्रतिलेख में छात्र स्वतंत्र रूप से किसी पुस्तक या पत्र पत्रिका के किसी भाग का अनुकरण करके अपनी कॉपी में लिखता है। कक्षा चार पाँच छः में प्रतिलेख कराया जा सकता है। पूछा है कि प्रतिलेख से क्या तात्पर्य है, तो पुस्तक से कुछ अंश को देख करके लिखना, यही उत्तर इसका सही होगा, क्योंकि प्रतिलेख में छात्र स्वतंत्र रूप से किसी पुस्तक या पत्र पत्रिका के किसी भाग का अनुकरण करके अपनी कॉपी में लिखता है, यही प्रतिलेख से तात्पर्य है। और अनुलेख भी सुन लीजिए, शायद अगली परीक्षा में आपसे अनुलेख पूछ ले कि अनुलेख से क्या तात्पर्य है। तो अनुलेख का अर्थ है लिखावट के पीछे या बाद में लिखना। अनुलेख का प्रारंभिक कक्षाओं में विशेष महत्व है। आप देखे होंगे जब आप छोटे बच्चे थे तो पिताजी लोग पहले कक्का किक्की पाटी में लिख देते थे खटकिन्ना भर के, फिर उसी खटकिन्ना के ऊपर आप उसमें अक्षर के ऊपर अक्षर चढ़ाते थे या अक्षर देख करके फिर उसी के बगल अक्षर लिखते थे। ये अनुलेख है। और श्रुतिलेख होता है, श्रुतलेख भी आपने लिखा होगा, यदि प्राइमरी में किसी प्राथमिक विद्यालय में, सरकारी प्राइमरी में हम सब लोग पढ़े हैं तो गुरुजी खड़े होकर के कुछ इमला बोला करते थे और हम सब छात्र लिखा करते थे, वही है श्रुतलेख। श्रुतलेख का मतलब हुआ सुनकर लिखना। अब श्रुतिलेख सुना हुआ लेख है, इसमें अध्यापक बोलता है और छात्र सुनकर लिखता है। सुनने समझने की योग्यता के शिक्षण और परीक्षण का श्रुतलेख एक अच्छा साधन है। इसका उद्देश्य छात्रों की श्रवणेंद्रियों को प्रशिक्षित करना है। इस प्रकार से लेखन शिक्षण में प्रतिलेख का क्या तात्पर्य है, तो पुस्तक से कुछ अंश को देख करके लिखना यह प्रतिलेख कहलाता है और लिखावट के पीछे या बाद में लिखना अनुलेख कहलाता है और गुरुजी बोलें और उसको वो उसको सुन करके लिखना ये श्रुतलेख कहलाता है। चौथा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अशुद्ध वाचन का कारण नहीं है? ध्यान रखना, नहीं है पूछ रहा है, अशुद्ध वाचन का कारण क्या नहीं है? तो शुद्ध वाचन के कारण जान लेंगे तो अशुद्ध वाचन का कारण कौन सा नहीं है अपने आप पता चलेगा। चार विकल्प हैं, वर्णों की ध्वनियों का ज्ञान ना होना, प्रयत्न लाघव, उच्चारण संबंधी अभ्यास की कमी या सस्वर वाचन का अभ्यास।
तो सुन लें, छात्रों को अपने भाव कुशलतापूर्वक व्यक्त करने, अच्छा संप्रेषण करने और सुस्पष्ट उच्चारण करने के लिए वाचन सिखाया जाता है। वाचन सिखाते समय कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं का ध्यान रखना चाहिए जिससे अनुकरण वाचन करते समय छात्रों के अधिगम में बढ़ोतरी हो। शुद्ध वाचन के कारण क्या है? ध्वनियों का यथावत ज्ञान हो, स्वर तंत्र का स्वस्थ और निर्बाध होना, ये भी शुद्ध वाचन के कारण है। लय, यति, आरोह, अवरोह, इन सब का ज्ञान होना, ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत आदि का शुद्ध ज्ञान होना और उच्चारण करते समय धैर्य, माधुर्य आदि गुणों का ध्यान रखना और सस्वर वाचन का अभ्यास करना। इसी प्रकार अशुद्ध वाचन के कुछ प्रमुख कारण निम्नलिखित हैं। अशुद्ध वाचन कैसे हो जाता है? जब आप प्रयत्न लाघव किसी चीज को बड़ी जल्दी से कहना चाहते हो, वर्णों की ध्वनियों का ज्ञान ना होना, उच्चारण संबंधी अभ्यास की कमी होना, ह्रस्व दीर्घादि का अनभ्यास होना, धैर्य माधुर्य आदि पर ध्यान न देना। इससे स्पष्ट है कि सस्वर वाचन अशुद्ध वाचन का कारण न होकर शुद्ध वाचन का कारण है। इसीलिए आपको इसमें उत्तर डी सही करना है। अशुद्ध वाचन का कारण उच्चारण अभ्यास की कमी भी है, प्रयत्न लाघव भी है और वर्णों की ध्वनियों का ज्ञान न होना यह भी अशुद्ध वाचन का कारण है और सस्वर वाचन का अभ्यास, सस्वर वाचन का अभ्यास ये शुद्ध वाचन के कारण है। अब अगला प्रश्न है कि छंदोबद्धता होती है। छंदोबद्धता गद्य पाठों में होती है कि नाटकों में होती है कि पद्य पाठों में होती है कि कहानी पाठों में? तो इतना तो आप सब जानते होंगे कि छंद, मात्रा, यति, गति आदि नियमों से युक्त रचना जो होगी वो पद्य कही जाती है। उसी को श्लोक रचना कह सकते हैं, पद्यात्मक रचना कह सकते हैं, काव्य कह सकते हैं। पद्य पाठ में छंद, यति का विशेष महत्व होता है। वाचन करते समय जहाँ यति का निर्देश होता है वहाँ पर रुकना पड़ता है। वाचन व्याख्या, वाचन व्याख्या, भाव मूल्यांकन आदि ये सब पद्य शिक्षण के अंग हैं। नाटक में नाटक नाटक में नाटकीयता, संवाद, भाव भंगिमा, चतुर्विध अभिनय, सात्विक, वाचिक, कायिक और आंगिक का ध्यान रखा जाता है। और गद्य पाठ दो प्रकार का होता है। गद्य पाठ दो प्रकार का होता है, कथा और आख्यायिका। तो गद्य शिक्षण छंद रहित छंद रहित रचना होती है। अब आपसे पूछ रहा है कि छंदोबद्धता किसमें होती है, तो छंदोबद्धता होगी पद्य पाठों में। सी वाले विकल्प को आप सही कर लीजिए। छठवां प्रश्न है, का वर्ण का उच्चारण स्थान है?
अकुह विसर्जनीयानाम कंठः से का वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ कहलाएगा, इसलिए कवर्ग का उच्चारण स्थान पूछ रहा है तो कंठ लिखिए। मान लो चवर्ग का उच्चारण स्थान पूछता तो आपको तालु लिखना है, टवर्ग का स्थान पूछे तो मूर्धा लिखना है, ता वर्ग का स्थान पूछे तो दंत लिखना है और पवर्ग पूछे तो ओष्ठ लिखना है। सूत्र है अकुह विसर्जनीया नाम कंठा में कवर्ग का उच्चारण स्थान बताया गया। इचुएषा नाम तालु में तालु का उच्चारण स्थान, तालु उच्चारण स्थान है चवर्ग का। ऋतुरषाणाम मूर्धा से स्पष्ट है कि टवर्ग का उच्चारण स्थान मूर्धा है। ऋतुलषाणाम दंता से स्पष्ट है कि तवर्ग का उच्चारण स्थान दंत है। उपुपद्मानियानाम ओष्ठौ इस सूत्र से स्पष्ट है कि टवर्ग का उच्चारण पवर्ग का उच्चारण स्थान ओष्ठ है। अब आप समझ गए होंगे, मान लो यहाँ तो पूछा है कि कवर्ग का उच्चारण स्थान क्या है, क्या पता अगली परीक्षा में चवर्ग का उच्चारण स्थान पूछ ले, तावर्ग का पूछ ले, पावर्ग का पूछ ले, तो आपको सभी वर्गों के उच्चारण स्थान को ध्यान में रखना है। ठीक हो गया। एक उच्चारण स्थान की पूरी तालिका बनी है, इसमें आप सभी प्रकार के उच्चारण स्थानों को देख लें। अकुह विसर्जनीयानाम कंठः, इचुएषाणाम तालु, ऋतुरषाणाम मूर्धा, उपपद्मानीयानाम ओष्ठौ और यमगणनानां नासिका च एदैतोः कंठतालु ओदैतोः कंठोष्ठम वकारस्य दंतोष्ठम जिह्वामूलीयस्य जिह्वामूलम नासिकानुस्वारस्य, ये कुछ सूत्र हैं उच्चारण स्थान से संबंधित। यदि इनको आपने पढ़ लिया है तो फिर कोई भी उच्चारण स्थान से कोई भी सवाल आएगा आप कर लेंगे। अब मैं बढ़ता हूँ सातवें प्रश्न की ओर। इक्ष्वाकुवंशी राजाओं का निरूपण किसमें प्राप्त होता है? देखिए, इक्ष्वाकुवंशी राजाओं का वर्णन प्राप्त होता है रघुवंश में। इक्ष्वाकुवंशी राजाओं का वर्णन कालिदास ने जो रघुवंशम नाम का महाकाव्य लिखा है उसमें उन्नीस सर्ग हैं जिसे लघुत्रयी काव्य की संज्ञा दी गई है। रघुवंश में प्राप्त अन्य वर्णन जैसे कामधेनु की पुत्री नंदिनी की सेवा का वर्णन है। दूसरे सर्ग में रघु का जन्म, इंदुमती स्वयंवर, अजविलाप, श्रवण कुमार की हत्या, सीताहरण, सीता परित्याग, ये सारी कथा रघुवंशम में वर्णित है। रघुवंश में रघुवंशी राजाओं का वर्णन किया है कालिदास ने। पूछा है कि इक्ष्वाकुवंशी राजाओं का निरूपण किसमें प्राप्त होता है, तो आपको रघुवंश लिखना होगा। दस कुमार चरित में दस कुमारों का वर्णन है। मेघदूतम में महाकवि कालिदास ने विरही यक्ष की कथा का वर्णन किया है। कादम्बरी में महाकवि बाणभट्ट ने कादम्बरी नामक नायिका और चंद्रापीड नामक नायक की कथा वर्णित की है। तीन जन्मों की इसमें कथा वर्णित है। कहा जाता है कि कुछ हिस्सा कादम्बरी का बाणभट्ट ने लिखा था और इसका थोड़ा हिस्सा जो रह गया था उनके पुत्र पुलिंद भट्ट या भूषण भट्ट ने पूरा किया था। इसलिए कादम्बरी के दो भाग कहे जाते हैं, एक पूर्वार्ध और एक उत्तरार्ध। पूर्वार्ध की रचना महाकवि बाणभट्ट ने की और उत्तरार्ध की रचना उनके पुत्र पुलिंद भट्ट या भूषण भट्ट ने की थी। अब मैं आगे बढ़ूं तो अष्टाध्यायी ग्रंथ संबंधित है। संबंधित मतलब अष्टाध्यायी ग्रंथ के लेखक कौन है, ये इसका भाव है। अब चूंकि सवाल जब भी पूछे कि अष्टाध्यायी ग्रंथ किससे संबंधित है, व्याकरण से कि नाट्यशास्त्र से कि अलंकार से कि काव्यशास्त्र से, तो आप ये सब जानते हैं कि अष्टाध्यायी महर्षि पाणिनि की रचना है, व्याकरण शास्त्र की रचना है, इसलिए अष्टाध्यायी ग्रंथ किससे संबंधित है, ऐसे में आपको लिखना है कि व्याकरण से संबंधित है।
अब आगे आप यदि बढ़ेंगे तो आप ये देखेंगे कि नाट्यशास्त्र आचार्य भरतमुनि की रचना है, काव्यालंकार यह भामह की रचना है, काव्यालंकार सूत्र वामन की रचना है, काव्य प्रकाश मम्मट की रचना है, साहित्य दर्पण विश्वनाथ की रचना है, रस गंगाधर पंडित राज जगन्नाथ की रचना है, काव्यादर्श दंडी की रचना है, ध्वन्यालोक आनंदवर्धन की रचना है, चंद्रालोक जयदेव की रचना है और दशरूपक धनंजय की रचना है। और ये सारे ग्रंथ काव्यशास्त्रीय ग्रंथ हैं। तो मैं कुछ काव्यशास्त्रीय ग्रंथों की चर्चा आपसे कर रहा था, लेकिन अष्टाध्यायी व्याकरण शास्त्र का ग्रंथ है। इसी प्रकार महाभाष्य पतंजलि की रचना, ये भी व्याकरण शास्त्र का ग्रंथ है। वाक्य पदीयम भर्तृहरि की रचना है, यह भी व्याकरण शास्त्र का ग्रंथ है। और परिभाषेंदु शेखर, लघुशब्देंदु शेखर, ये भी नागेश भट्ट की रचनाएं हैं और ये भी व्याकरण शास्त्र की रचनाएं हैं। और सिद्धांत कौमुदी यह भर्ती, यह भट्टोजी दीक्षित की रचना है और सिद्धांत कौमुदी भट्टोजी दीक्षित की रचना है और यह भी व्याकरण का ग्रंथ है। और लघु सिद्धांत कौमुदी ये है उनके शिष्य वरदराज की रचना है और यह भी व्याकरण शास्त्र का ग्रंथ है। मान लो आपसे परीक्षा में पूछे तो इनको भी आपको लिखना है। अब अगला प्रश्न है, महर्षि पाणिनि ने संस्कृत की वर्णमाला को विभाजित किया है बारह खंडों में कि चौदह खंडों में कि सोलह खंडों में कि अठारह खंडों में। वही चीज़ है, माहेश्वर सूत्र चौदह है और इन्हीं माहेश्वर सूत्रों में संस्कृत की वर्णमाला बताई गई है। तो जितने वर्ण, जितने माहेश्वर सूत्र होंगे उतने ही संस्कृत की वर्णमाला का विभाजन होगा। तो ये तो बड़ी सामान्य बात है कि आप जान लीजिए कि संस्कृत की वर्णमाला बताई गई है चौदह माहेश्वर सूत्रों में, तो माहेश्वर सूत्र चौदह होते हैं, इसलिए इसका भी उत्तर हो जाएगा चौदह खंड। मित्रों, महर्षि पाणिनि द्वारा रचित जो चौदह माहेश्वर सूत्र हैं वही संस्कृत की वर्णमाला है। आप सब जानते हैं, फिर भी मैं एक बार पढ़े देता हूँ। अ इ ओ ण ऋ ऋ क ए ओ ङ ऐ औ च ह य व र ट ल ण ञ म ग ण न म झ भ ञ घ ढ ध श ज ब ग ड द श ख फ छ ठ थ च ट त व क प य स श स र और हल। अब इस प्रकार से इसका उत्तर हो जाएगा बी वाला विकल्प चौदह खंडों में। अगला प्रश्न है, तवर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? अभी अभी मैं आपको छठवें प्रश्न में इसकी चर्चा कर रहा था। फिर से देखिए दसवें प्रश्न में पूछा है कि तवर्ग का उच्चारण स्थान क्या है। तो तवर्ग में आप देखें ऋतु लसानाम दंताह लिखता है। ऋतु लसानाम दंताह ये पंक्ति है व्याकरण शास्त्र की, जिसका मतलब है कि ली का और ला का और तवर्ग का उच्चारण स्थान दंत है। तो तवर्ग का उच्चारण स्थान दंत होगा। आप बोल के भी देख सकते हैं, ता था द ध न। आप देखिए जिह्वा आपके दांतों को टच करती है और जिह्वा आपको पीछे से दांतों को छूती है, इसीलिए तवर्ग का उच्चारण स्थान क्या लिखेंगे, दंत। और कंठ में कवर्ग का उच्चारण स्थान होगा, तालु से चवर्ग का उच्चारण स्थान होगा और मूर्धा से टवर्ग का उच्चारण स्थान होगा। इसलिए जब भी आपसे सवाल पूछे कि कवर्ग का उच्चारण स्थान क्या है तो कंठ लिखना है, चवर्ग का तालु लिखना है, टा वर्ग का मूर्धा लिखना है, ता वर्ग का दंत लिखना है और प वर्ग का ओष्ठ लिखना है। ठीक है, ये वर्गों के उच्चारण स्थान से जुड़ा हुआ सवाल था।
आगे आइए, गम धातु का लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में क्या रूप बनता है? गम धातु का लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, तो गम धातु का लोट लकार में बनेगा गच्छतु गच्छताम गच्छन्तु गच्छ गच्छतम गच्छत गच्छानि गच्छाव गच्छाम। ठीक हो गया। पूछ रहा है गम धातु का लोट लकार का प्रथम पुरुष एक वचन, तो गच्छतु बनेगा। क्या बनेगा? गच्छतु। और मान लो मध्यम पुरुष पूछ, पूछता लोट लकार मध्यम पुरुष तो गच्छ, और उत्तम पुरुष पूछता तो गच्छानि। ऐसे पठतु पठताम पठंतु पठ पठतम पठत पठानि पठाव पठाम, लिखतु लिखताम लिखंतु लिख लिखतम लिखत लिखान लिखाव लिखाम, पिबतु पिबताम पिबंतु पिब पिबतम पिबत पिबानि पिबाव पिबाम, ये सब लोट लकार के रूप हैं। तो पिबतु गच्छतु पठतु लिखतु चलतु, ऐसे जहाँ तू तू आ जाए जनरली आप समझना कि लोट लकार है। ठीक है, तो गच्छतु रूप इसका बनेगा गम धातु के लोट लकार में प्रथम पुरुष के एक वचन में। सही कर लीजिए, लोट लकार प्रथम पुरुष में गच्छतु बनेगा। ठीक हो गया। पांच लकार तो आपको पढ़ने ही चाहिए, खासकर जैसे गम धातु हुआ, पठ धातु हुआ, लिख धातु हुआ, खाद धातु, जाना, पढ़ना, लिखना, सोना, ये को जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट धातुएं हैं इनको आपको पढ़ना चाहिए। मित्रों मैं आपको सूचना देता चलूं, जो लोग UP TET की परीक्षा दे रहे हैं इस बार, उनके लिए भी जैसे पिछली बार विजयी भव आपको मिली थी और इस साल पुराने पेपर की व्याख्या के रूप में आपने गुरुमंत्र को देखा होगा। गुरुमंत्र में पुराने संस्कृत के पेपर जितने अभी तक UP TET के प्राथमिक स्तर के और उच्च प्राथमिक स्तर के पेपर हुए हैं तीस तीस प्रश्न के, उनकी व्याख्या है और उसी पुस्तक के आधार पर मैं आपके सामने ये Vyakhyatmak Hal प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो एक ये गुरुमंत्र पुस्तक भी आपके लिए बहुत जायज़ पुस्तक होगी, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक होगी। इससे क्या होता है कि पुराने पेपरों के आधार पर नए क्या प्रश्न आ सकते हैं उसी टाइप के, वो हमको कल्पना में मिल जाते हैं। और एक जो बड़ी सूचना आपको देनी है वो ये है कि इस, इस साल इस परीक्षा के लिए नवंबर के लास्ट सप्ताह में अथवा दिसंबर के प्रथम सप्ताह में UP TET का प्रैक्टिस सेट आ रहा है और हम लोग उसको विषयवार भी बना रहे हैं और तीस-तीस प्रश्नों का मॉडल पेपर भी बन रहा है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि ऐसे प्रश्न बनाए जाएं, इन प्रश्नों की व्याख्या करते हुए हम लोगों को जो अनुभव हुआ उसके आधार पर ऐसा लगता है कि यदि वो प्रैक्टिस सेट आएगा तो आपके लिए बहुत उपयोगी हो सकता है। और मान लो कोई आदमी संस्कृत में कुछ भी नहीं कहा है तो छोटे मुंह बड़ी बात यदि ना समझी जाए तो मैं ये कहना चाहूँगा कि यदि उस प्रैक्टिस सेट को भी आप पढ़ लेंगे तो 30 प्रश्नों में आपको 25-26 प्रश्न तो केवल उसी प्रैक्टिस सेट से आ जाने चाहिए। देखिए मैं फिर से आपको बता दूं, मैं कोई दावा नहीं कर रहा हूं, झूठे दावे नहीं करने चाहिए। पेपर ऐसा भी बन सकता है कि आपसे, अ, उसमें से ना पूछा जाए, लेकिन अभी तक जो प्रश्न पूछे गए हैं उनके आधार पर मुझे लगता है कि उस वह प्रैक्टिस सेट आपकी परीक्षा के लिए एक मील का पत्थर साबित होगी। तो आप अभी तो वैसे तो मैं आपको ये सारी व्याख्यात्मक दे ही रहा हूँ और प्रैक्टिस सेट भी आपको दूंगा, लेकिन यदि आप पुस्तक के रूप में भी उसे चाहते हैं तो Sanskritganga से और ख़ासकर जो प्रयागराज में हैं उनको दिसंबर के फर्स्ट वीक में वो पुस्तक अवश्य मिलेगी। तो आगे आइए, हम लोग प्रश्न पढ़ रहे थे, पित्रा पितृ शब्द के किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? पित्रा यह पितृ शब्द के किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? आप पढ़िए, पिता, पितरम, पित्रा, पित्रे, पितुः पितुः, पितरि, हे पिता, ऐसे रूप पढ़ने का क्रम बताया गया था। तो पित्रा यह पितृ शब्द के तृतीया विभक्ति का एक वचन का रूप है। अब मात्रा पूछ लेगा तो मात्रा भी तृतीया विभक्ति का एक वचन का रूप है। भ्रात्रा पूछ लेगा तो भ्रात्रा भी तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप है। तो चाहे जामात्रा पूछे, चाहे पित्रा पूछे, चाहे मात्रा पूछे, चाहे भ्रात्रा पूछे, एक को देख करके आप बाकी के अनुमान कर लिया करिए। पित्रा बनता है तो भ्रात्रा भी बनेगा। हाँ, स्त्रीलिंग में मातृ शब्द का मात्रा बनेगा, भ्रातृ शब्द का भ्रात्रा बनेगा, धातृ शब्द का धात्रा बनेगा, कर्तृ शब्द का कर्त्रा बनेगा। सब में तृतीयांत रूप इसी प्रकार होंगे। बस यदि पितृ की तरह ऋकारांत पुल्लिंग है तो जैसे यहाँ पित्रा बना, उसी प्रकार तृतीया एक वचन में जितने भी ऋकारांत पुल्लिंग होंगे उसी प्रकार के रूप बनेंगे। तो पित्रा पितृ शब्द के किस विभक्ति एवं वचन का रूप है तो आप समझ गए होंगे, तृतीया का एक वचन है और प्रथमा के एक वचन में पिता, द्वितीया में पितरम, तृतीया में पित्रा, चतुर्थी में पित्रे, पंचमी एक वचन में पितुः, षष्ठी में पितुः, सप्तमी में पितरी और संबोधन में हे पिता बनेगा। ध्यान रखना, हे पिता नहीं, हे पिता विसर्ग रहेगा, बड़ा आ नहीं लिखना है, हे पिता संबोधन का रूप है। और सप्तमी में भी पितरी बनेगा, पितरी, ध्यान रखिएगा, पूछा जाने लायक है। अब अगला सवाल है, अष्टाविंशति शब्द का अर्थ है, अष्टा माने आठ, विंशति माने बीस, तो आठ और बीस कितना होता है आप ही बताओ, आठ और बीस कितना होता है? तो अष्टाविंशति शब्द का अर्थ पूछ रहा है, तो अष्टा माने आठ आप जान ही रहे हो, विंशति माने बीस, तो बीस आठ अट्ठाईस, तो अट्ठाईस लगा दो, देख लो कहाँ पर अट्ठाईस लिखा है, तो तेरहवां प्रश्न का बी वाले विकल्प में अट्ठाईस लिखा है, आप ये बी वाला विकल्प सही हो जाएगा, कर लेंगे ना। संख्या भी बहुत आसान है, आप पढ़ो और इसके बाद संख्या का सिस्टम से फॉलो करो। अष्टाविंशति का मतलब ही हुआ अष्टा माने आठ, विंशति माने बीस, तो अष्टाविंशति माने अट्ठाईस, ठीक है। और नौ विंशति माने उनतीस, त्रिंशत माने त्रीस, चत्वारिंशत माने चालीस, पंचाशत माने पचास, षष्ठी माने साठ, सप्तति माने सत्तर, अशीति माने अस्सी, नवति माने नब्बे और शतम माने शतम, शतम के आगे संख्या खत्म। अब मान लो आप नवति जानते हैं, तो अब आगे आप एक जोड़ दो तो एक नवति का मतलब हो जाएगा इक्यानवे, द्वि जोड़ दो तो द्विनवति का हो जाएगा बानवे, त्रिनवति का मतलब हो जाएगा तिरानवे। तो इसमें पढ़ने की बात कुछ नहीं, बस समझने की बात है। आप ये जानते हैं दस और दस, दस माने दस, दस माने दस, दस माने टेन, और एकादश माने एक और दस मतलब ग्यारह, द्वादश माने दो और दस मतलब बारह, त्रयोदश माने तीन और दस मतलब तेरह। तो इसमें कौन पहाड़ा पढ़ना है, ये तो सिंपल सिंपल है, ये तो संख्या आप जान ही जाएंगे, कुछ भी पूछ लेगा आप कर लेंगे। इसीलिए हम कहते हैं कि तीस में उनतीस पा जाना, तीस पा जाना कौन बड़ी बात है। इसमें पूछता ही इसे कि आप कक्षा एक से लेकर के यही पढ़ रहे हैं। भले आप कक्षा आठ के बाद संस्कृत नहीं पढ़े हैं, लेकिन संस्कृत में जो भी पूछेगा बहुत आराम से कर लेंगे। बाकी आप चिंता करिए पर्यावरण की, बाकी चिंता करिए बाल मनोविज्ञान की, चिंता करिए गणित की, चिंता करिए हिंदी की भी, लेकिन चिंता न करिए संस्कृत की। आ, संस्कृत में इतना आएगा कि आप जो अकड़म बकड़म बम्बे पो मारेंगे सब सही हो जाएगा। उसके लिए आपको बहुत गर गड़बड़ाने की ज़रूरत ही नहीं है। गंगा जी के किनारे गंगा जी का नाम लेके, लेटे वाले हनुमान जी का नाम लेके मार देना, देखना सही आएगा। अगला प्रश्न है चौदहवां, पावका शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? लिखा है पावका शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? पाधन आवका की पाधन आवका की पौधन अका की पोधन अका। आप जानते हैं पावका में अयादि संधि है, एचो एवा यावा। जो लोग ऐप में पढ़े होंगे तो वो जानते हैं, नहीं पढ़े हैं तो SANSKRITGANGA का ऐप पूरी तरह से निःशुल्क है, आप उसको पढ़िए। और उसमें बहुत सारी संधियां पढ़ाई गई हैं, उसमें एचो एवा यावा भी पढ़ाया गया है अयादि संधि का। वो कहता है कि यदि औ के बाद कोई स्वर आए तो आव आदेश होगा। तो देखिए पावका में आव दिख रहा है ना, पावका में पा में बड़ा आ है और आगे वाह है, आव आव पाव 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 आव। तो इसका मतलब पौ धन का सी वाला जो विकल्प है वही सही हो जाएगा। पा में जो औ है औ के स्थान पर आव आदेश हो जाएगा। अयादि संधि को याद करिए, ए के स्थान पर अय आदेश, ओ के स्थान पर अव आदेश, ऐ के स्थान पर आय आदेश और औ के स्थान पर आव आदेश। यही एचो यवा यावा की अयादि संधि है। तो आप देखें, आपसे अगली बार पूछ लेगा कि पवनः भवनम पावनः शायकः चयनम गायकः पावकः, इन सब में अयादि संधि है। ठीक है, अब अगला पढ़िए, पंद्रहवां प्रश्न है कि जगदीशा में किस सूत्र से संधि हुई है? जगदीशा में जगत धन ईसा ऐसा संधि है, जगत के ता को दा आदेश हुआ है, पहले अक्षर को तीसरा अक्षर हुआ, जगदीशा में संधि है। तोरली से है कि मौनुस्वारा से है कि खर्चा सूत्र से है कि झलाम जशोन्ते से है? आप जानते हैं झलाम जशोन्ते ये कहता है कि पद के अंत में वर्ग के प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ वर्ण के बाद यदि कोई व्यंजन आए तो पहले वर्ग को तृतीय होता है, माने पहले अक्षर को तीसरा अक्षर होगा। तो जगत में ता में दा ता है, जगत के ता में ता है ना, पहला अक्षर है, और जगदीशा में जो आपको दिखाई पड़ रहा है ता के स्थान पर दा हुआ है। तो पहले अक्षर को तीसरा अक्षर होना ही तो जस तो है। जस में मतलब हुआ तीसरा अक्षर। जस एक प्रत्याहार है, जिस प्रत्याहार में जा बा गा डा दा इतने अक्षर, पांच अक्षर आते हैं और ये पांचों अक्षर तीसरे अक्षर हैं। तो जस्त का मतलब हुआ ऐसी संधि जहां पर तीसरे अक्षर हो जाए। जस्त का मतलब ही हुआ जहां पर जस हो जाए। और जस माने क्या? जस माने वर्गों का तीसरा वर्ण। तो जस्त का मतलब ही हुआ कि जहां वर्गों का तीसरा वर्ण हो जाए। तो जैसे वाक धन ईसा वागीशा है, ये भी क्या है? जस्त है। जहां भी पहले अक्षर को तीसरा अक्षर होगा तो आंख मूंद करके जस्त संधि लगा देना। और सूत्र है इसका झलाम जशोन्ते। क्या है? झलाम जशोन्ते। पंद्रहवें का डी सही कर लो।
अब आगे है राम शब्द के तृतीया एक वचन का रूप क्या होगा? ये तो बड़ा आसान है। अब कठिन इसलिए है, राम शब्द का तृतीया में रामेण है, अणा है, और कहीं कहीं बालकेन में जैसे ना है, तो ना कोणा कहाँ कहाँ होता है मैंने आपको बताया था कि रा और शा के बाद यदि ना आएगा एक ही पद में तो उस ना को अणा हो जाएगा। ये है रसाभ्याम नोणः समान पदे। पर ज़्यादा शास्त्र की बात मैं आपसे ना करूं, नहीं आप घबराने लगेंगे। घबराइए नहीं। राम शब्द का रूप आप देखें, यूट्यूब में भी पड़ा हुआ है और ऐप में भी पड़ा हुआ है, Sanskritganga का ऐप। एक बार आप आधे घंटे देख लो, केवल राम शब्द का नहीं, राम की तरह चलने वाले सभी शब्द रूपों को आप जान जाएंगे। ऐसे पढ़ना है, रामः रामम रामेण रामाय रामात रामस्य रामे हे राम। इस प्रकार प्रथमा का पहले रूप पढ़िए, एक वचन का पूरा, फिर द्विवचन का पूरा, फिर बहुवचन का पूरा। तो रामः रामम रामेण रामाय रामात रामस्य रामे राम। यदि आपको ऐसा याद है तो रामायण तृतीया का है। मान लो अगली बार परीक्षा में पूछ ले कि रामाय किस विभक्ति का है, तो चतुर्थी का है। रामात में कौन सी विभक्ति है, पंचमी है। रामस्य में षष्ठी है, रामे में सप्तमी है और हे राम में संबोधन है। इस प्रकार राम शब्द का तृतीया एक वचन पूछ रहा है, रामेण बी वाला विकल्प सही कर लो। रामई ही ये तृतीया का बहुवचन है, रामम ये द्वितीया का एक वचन है और रामेश में सप्तमी का बहुवचन है। कर लेंगे ना, ठीक है। देखिए अगला वाला सवाल है सोलह के बाद सत्रहवां। हम जहाँ बैठ कर रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, हमारे सामने पाणिनि, पतंजलि, कात्यायन तीनों बैठे हैं। हम केवल वॉइस रिकॉर्डिंग कर देते हैं। इसके बाद ये जो आप स्लाइड देख रहे हैं और जो इसमें आप मटेरियल देख रहे हैं, ये सब लोग आपके लिए करते हैं अहर्निश रात दिन जाग जाग करके। तो कभी-कभी कमेंट्स में इनके लिए भी धन्यवाद के शब्द लिख दिया करिए, नहीं तो ये लोग नाराज़ होकर के कहीं हड़ताल में बैठ गए तो आपकी वीडियो जानी बंद हो सकती है। अब आगे मैं बढ़ता हूँ। सत्रहवां है पठामा। पठामा पठ धातु का रूप होता है। पठामा पठ धातु का रूप होता है लट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन में बनता है कि लोट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन में, कि लंग लकार उत्तम पुरुष बहुवचन में, विधिलिंग लकार उत्तम पुरुष बहुवचन में। अब आप ये देख पाएंगे पठामा कने कहाँ बनता है। पठति पठतः पठन्ति, <clears throat> पठसि पठथः पठथ, पठामि पठावः पठामः। देखिए पठामः कहाँ बना है, लट लकार में बना है, उत्तम पुरुष का है और बहुवचन का है। तो पूछ रहा है कि पठामः पठ धातु का रूप होता है, तो लिख दो लट लकार में, उत्तम पुरुष में, बहुवचन में, तो ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। अब देखिए विधिलिंग लकार में जब रूप आप पठ धातु का चलाएंगे तो बनेगा पठेत पठेताम पठेयुः, पठेह पठेतम पठेत। पठेत में ये जो मध्यम पुरुष का बहुवचन होगा इसमें हलंत नहीं लगाएंगे आए। और पठेयम पठेव पठेम, लंग लकार में रूप चलाइए पठ धातु का। अपठत अपठताम अपठन, अपठः अपठतम अपठत अपठम। अपठम के मामे हलंत लगाना है। अपठम अपठाव अपठाम।
और इसी को लिट लकार भविष्य काल में चलाइए तो पठिष्यति, पठ धातु ही पढ़ रहा हूँ, पठिष्यति, पठिष्यतः, पठिष्यन्ति, पठिष्यसि, पठिष्यथः, पठिष्यथ, पठिष्यामि, पठिष्यावः, पठिष्यामः। तो अब पूछ रहा है कि पठामा, तो ये लट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन का है, ए वाला विकल्प सही करिए। अठारहवां सवाल है, दा धातु में क्त्वा प्रत्यय का योग करने पर क्या बनेगा? दा धातु में क्त्वा प्रत्यय जोड़ेंगे तो दत्वा बनेगा। और ध्यान रखना दत्वा का जो ता है उसमें दो ता है, आधा आधा दो ता है, इसलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है। दा धातु से क्त्वा लगाओगे दत्वा बनेगा, कृ धातु से त्वा लगाओगे कृत्वा बनेगा, पा धातु से क्त्वा लगाओगे पीत्वा बनेगा, गम धातु से क्त्वा लगाओगे गत्वा बनेगा, स्था धातु से क्त्वा लगाओगे स्थित्वा बनेगा, ज्ञा धातु से क्त्वा लगाओगे ज्ञात्वा बनेगा, पत धातु से क्त्वा लगाओगे पतित्वा बनेगा, दृश्य धातु से क्त्वा लगाओगे तो दृष्ट्वा बनेगा। कर लेंगे इसको। तो ये दत्वा कृत्वा पीत्वा गत्वा स्थित्वा ज्ञात्वा पतित्वा दृष्ट्वा, ये सब क्त्वा प्रत्यांत रूप हैं, इसलिए आपको दा धातु से क्त्वा लगाने पर जैसे दत्वा है वैसे ही कृत्वा पीत्वा गत्वा स्थित्वा ज्ञात्वा पतित्वा आदि भी करना है। अब अगला अगला सवाल, सह पादेन खंजः अस्ति, इस वाक्य में पादेन पद में तृतीया विभक्ति विधायक सूत्र कौन सा है? सा पादेन खंजः अस्ति वाक्य में पादेन पद में तृतीया विभक्ति का विधान किससे होगा? क्योंकि खंजः माने होता है लंगड़ा और सह माने वह और अस्ति माने है। अब आप इससे देख सकते हैं सा पादेन खंजः अस्ति वाक्य में पादेन में तृतीया होगी येनांग विकार से, जिसमें जिस अंग में विकार होगा उसमें तृतीया लगेगी। येनांग विकारा सूत्र कहता है कि शरीर के जिस अंग में विकार से शरीरधारी का विकार ज्ञात होता है, शरीर के जिस भी अंग से शरीरधारी का विकार ज्ञात होगा उस अंगवाचक शब्द में तृतीया होगी। तो कोई आदमी लंगड़ा है, कहाँ से लंगड़ा है? पैर से। तो पैर से उस आदमी का विकार या दोष या कमी, उस आदमी में कमी कहाँ से दिख रही है? पैर से। क्योंकि लंगड़ा किससे होता है? पैर से, इसलिए पैर में तृतीया लगा दो। तो पाद शब्द पादा माने होता है पैर, और पादा की तृतीया हो जाएगी पादेन। तो सह पादेन खंजा हस्ती, इस वाक्य में पादेन पद में तृतीया विभक्ति का विधान करता है कौन? रुचि येनांग विकारा। और रुच्यर्था नाम प्रियमाणा सूत्र से संप्रदान संज्ञा होकर चतुर्थी लगती है, और अधिसिंहस्था साम कर्म से आधार की कर्म संज्ञा होने के बाद द्वितीया लगती है, और अकथितंचा सूत्र से भी दुहियाच पच दंड इन धातुओं के आने पर द्विकर्मक धातुओं के प्रयोग में कर्म संज्ञा होकर के द्वितीया लगती है। तो फिलहाल आपको सा पादेन खंजा हस्ती या कि सा नेत्रेण काणा हस्ती है, सा शीर्षा खलवाटा हस्ती, इस प्रकार का, या सा पृष्ठेन कुब्जा हस्ती, इस प्रकार के जो भी उदाहरण मिलेंगे वो सब येनांग विकार के उदाहरण मिलेंगे। जिस भी अंग में विकार होगा, कमी होगी, दोष होगा, यानी जिस अंग से वो विकलांग होगा, आंख से विकलांग है तो आंख में तृतीया लगा गो, नेत्रेण काणा, ठीक है ना। हाँ, लेकिन आंख मारने में नहीं, मान लो कोई आंख मार रहा है लड़का किसी लड़की को, तो बोले सर कि आंख में विकार हो रहा है इसमें तृतीया लगा दे, नहीं, आंख ही फूट जाए और जब वो आंधर हो जाए या कि क्या कहते हैं, एक आंख फूट जाए तो उसको कनवा कहते हैं। जब कनवा हो जाए तब तृतीया लगेगी। पाणिनि कहते हैं कि ये येनांग विकारा सूत्र विकलांगों का सूत्र है। तो जो दिव्यांग लोग होंगे केवल उन्हीं लोगों के लिए काम चलता है। ठीक है, हमारे महेश भैया बैठे बैठे मुस्कुरा रहे हैं कि हम भी भगवान करे आप में तृतीया ना लगे, आप येनांग विकारा सूत्र से ना आए। तो मैं फिर से आपसे आगे बढ़ूं। बीसवां प्रश्न है कि संस्कृत के प्रत्येक लकार में कितने पुरुष होते हैं? संस्कृत के प्रत्येक लकार में पुरुष होते हैं दो की, तीन की, चार की, पाँच। देखिए हमारे यहाँ लकार होते हैं दस। लकार कितने होते हैं? दस। और प्रत्येक लकार में तीन तीन पुरुष होता है। कितने? तीन पुरुष। एक पुरुष प्रथम पुरुष कहलाएगा, उसी को अन्य पुरुष कहते हैं, दूसरे को मध्यम पुरुष कहते हैं और तीसरे को उत्तम पुरुष कहते हैं। यहाँ सवाल पूछ रहा है कि संस्कृत के प्रत्येक लकार में, भाई पहले मैंने आपसे कहा कि लकार पूछे कितने हैं तो दस लकार हैं। अब यहाँ लकार नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है कि लकार में पुरुष कितने हैं, तो पुरुष तो हर लकार में तीन तीन पुरुष होते हैं। लट लकार में भी तीन पुरुष होगा, लिट लकार में भी तीन पुरुष होगा, लुट लकार में भी तीन पुरुष होगा, लंग लकार में भी तीन पुरुष होगा। लकारों में तीन ही पुरुष होता है। तो लट लकार में कितने पुरुष? तीन पुरुष। कौन कौन? प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। और प्रथम पुरुष को ही अन्य पुरुष भी कहते हैं। और मान लो इसी तरह आपसे सवाल पूछे कि लिंग कितने हैं, तो तीन लिंग है संस्कृत में। हिंदी वाले हिंदी वालों से पूछोगे तो केवल एक वचन और बहुवचन बताएंगे, अंग्रेजी वालों से पूछोगे तो सिंगुलर और प्लूरल बताएंगे। ये बोलते हैं ना, जो भी बोलते हैं, मान लो हम गलत बोल रहे हैं तो आप मजाक मत उड़ाइए, उड़ा भी लेंगे तो क्या करेंगे, हम अंग्रेजी वाले हैं ही नहीं, तो मान लो अंग्रेजी बोलते नहीं बनती तो कौन सी बड़ी बात है। पर संस्कृत में एक वचन, द्विवचन और बहुवचन तीन वचन होते हैं। पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग ये तीन लिंग होते हैं। प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष ये तीन पुरुष होते हैं। सात विभक्तियां होती हैं, छह कारक होते हैं और दस लकार होते हैं। तो कभी इससे कोई सवाल पूछे तो आपको बड़े होशो हवास में इस प्रकार के उत्तर देने चाहिए। इक्कीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण श्रव्य दृश्य दोनों है? श्रव्य माने सुना जाने योग, दृश्य माने देखा जाने योग। तो कौन सा उपकरण ऐसा है जो दोनों है? क्या टेप रिकॉर्डर, चार्ट, टेलीविजन और ग्रामोफोन, चार विकल्प हैं। तो मैं आपसे पूछूं, क्या टेप रिकॉर्डर में सुना और देखा दोनों जा सकता है? क्या चार्ट को सुना और देखा दोनों जा सकता है? चार्ट को देखा जा सकता है, टेप रिकॉर्ड को केवल सुना जा सकता है और ग्रामोफोन को भी केवल सुना जा सकता है। लेकिन टेलीविज़न यानी टीवी एक ऐसा माध्यम है जिसको देखा भी जा सकता है और सुना भी जा सकता है। और इसी प्रकार यूट्यूब भी एक ऐसा माध्यम है जिसको आप देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। और अब यहाँ तो इतना अच्छा अच्छा मैटर हमारे प्रभा शंकर जी हैं, राजकुमार जी हमारे साथी हैं, मस्तराम जी हैं और एक माहेश्वर सूत्र जिनको मैं कहता हूँ, वैसे तो इनका नाम महेश है, पर आजकल इनकी ब्याह हुआ लग रहा है, बेचारा लगनहा लड़का है, इसलिए नज़र ना लग जाए, इसलिए बड़ी बड़ी शिद्दत से इन लोगों को पालना पड़ता है। और हमारे लिए यही तीन चार लोग, मान लो पाणिनि, पतंजलि, कात्यायन है, हमारे हाथ पैर हैं, संस्कृत की इतनी सेवा करते हैं लोग, रात को दस दस बजे तक, ग्यारह ग्यारह बजे रात तक, बारह बारह बजे रात तक आपके लिए वीडियो बनाते हैं। तो निश्चित रूप से ये भी धन्यवाद के पात्र हैं। भगवान करे सबकी दुआ लगे, इनका सबका पहले ब्याह हो, इनकी नौकरी लागे और हमको बारात जाने का न्योता मिले। वैसे तो आजकल हमारे राजकुमार भैया राजकुमारी की खोज में बहुत ही परेशान है, कहते हैं कि सर रात को नींद नहीं आती है, तो ईश्वर करे इनकी भी नौकरी लगे और इनको कोई राजकुमारी वर्ण करे। हम फिर से आगे प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। बीच बीच में मैं आपसे इसलिए चर्चा करता हूं कि आप सबकी भी दुआएं इनके साथ लग जाएंगी तो शायद जल्दी ब्याह हो जाए, नहीं तो बड़ा टेंशन है हमको। अगला प्रश्न है, संस्कृत में भविष्यत काल के लिए प्रयोग किया जाता है। संस्कृत में भविष्यत काल के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? लट लकार की लोट लकार की लट लकार की लंग लकार। संस्कृत में हर लकार दस लकार हैं और दसों लकारों का अपना एक एक अर्थ है। तो चलिए जान लेते हैं कि संस्कृत में जो दस लकार हैं, हो सकता है भाई इस बार भविष्य काल के लिए कौन सा लकार पूछा है ये पूछ लिया, क्या पता अगली साल पूछ ले कि वर्तमान काल में कौन सा लकार प्रयोग किया जाता है, भूतकाल में कौन सा लकार प्रयोग किया जाता है, आज्ञा के अर्थ में कौन सा लकार प्रयोग किया जाता है, चाहिए के अर्थ में कौन सा लकार पूछ लिया जाता है। प्रश्नों की व्याख्या करने का पीछे का मकसद यही है कि एक प्रश्न के बाद उसी प्रश्न से जुड़ा हुआ जितने भी सवाल हो सकते हैं सब आपसे बन जाए। उदाहरण के रूप में इसी प्रश्न को ले लीजिए कि संस्कृत में भविष्यत काल के लिए प्रयोग किया जाने वाला कौन सा लकार है, ये पूछ रहा है। अब हमारे यहाँ दस ही लकार हैं तो दसों लकारों का प्रयोग जान लीजिए कि किस लकार का किस काल में प्रयोग होता है, तो क्या पता दस ही प्रश्न इससे बन सकते हैं, ग्यारहवां कोई प्रश्न नहीं बनेगा। तो दसों प्रश्नों की चर्चा हो जाएगी ताकि आपसे परीक्षा में अब कोई भी इस तरह का सवाल पूछेगा आपसे बन जाएगा। लट लकार का प्रयोग होता है वर्तमान काल में, लोट लकार का प्रयोग होता है आज्ञा अर्थ में, लंग लकार का प्रयोग होता है भूतकाल यानी अनद्यतन भूतकाल में, विधिलिंग लकार होगा आज्ञा अर्थ में या चाहिए अर्थ में, वैसे ये चाहिए अर्थ या संभावना के अर्थ में है विधिलिंग लकार। और लिट लकार है भविष्य काल में, लुट लकार है भविष्यत अनद्यतन में, आशीर्लिंग लकार है आशीर्वाद देने में, आशीर्वादात्मक लकार है ये, और लिंग लकार है हेतु हेतुमत भविष्यत में, लिट लकार है परोक्ष भूत में और लुंग लकार है सामान्य भूत में। अब ये ऊपर वाली तालिका आपको ध्यान में रखनी है, इसको आपको बार बार समझना है कि भविष्य काल के लिए लकार पूछ रहा है तो बट नेचुरली आप जान जाएंगे लिट लकार कौन सा लकार है, लिट लकार। आप यहाँ पर देख लीजिए पांचवें नंबर पर लिखा है लिट लकार भविष्य काल के लिए है, तो आपको लिट लकार को सही करना है, सी वाला विकल्प। अब तेईसवें प्रश्न में बढ़ते हैं, तेन में विभक्ति है, याद करिए तत्शब्द का पुल्लिंग में रूप चलाइए, साह तम तेन तस्मै तस्मा तस्य तस्मिन, तो तत्शब्द का तृतीया में बनेगा तेन, जैसे किम का बनेगा केन, यत शब्द का बनेगा येन, एतत् शब्द का बनेगा एतेन, तो एतेन येन केन तेन ये सब एक जैसे रूप हैं। यत तत् एतत् यत ये सब सर्वनाम पद हैं और सर्वनाम पदों का रूप एक जैसा चलता है, ठीक है। तो सह तौ ते, कह कौ के, यह यौ ये, इस प्रकार के रूप चलेंगे। एषः एतौ एते, सर्वाः सर्वौ सर्वे, ये सभी सर्वनाम पदों का रूप इसी प्रकार से है। तेन केन, येन, सर्वेण, एतेन, सब में तृतीया है। तो तेन में विभक्ति कौन सी है? तृतीया। जैसे आप पढ़ें सह, तम, तेन, तस्मै, तस्मात्, तस्य, तस्मिन, तेन रूप यह शब्द पुल्लिंग के तृतीया विभक्ति एक वचन में है तत्शब्द का, इसलिए आप इसका सी वाला विकल्प सही कर लीजिए। चौबीसवां है आगत्य में प्रत्यय कौन सा है? देखिए क्त्वा प्रत्यय यदि होता तो सब में पठित्वा, लिखित्वा, चलित्वा, गत्वा, पीत्वा, ज्ञात्वा, दत्त्वा ऐसा होता। और ता प्रत्यय बी वाला विकल्प यदि होता इसमें तो पठिता, लिखिता, चलिता, गता, नीता, पीता ऐसा रूप बनता। और क्षत्रिय प्रत्यय होता तो पठन, लिखन, चलन, गच्छन, भवन ऐसा रूप बनता। ल्यप प्रत्यय है तो ल्यप प्रत्यय वहाँ लगता है जब धातु के आगे कोई उपसर्ग जुड़ जाए। तो देखिए गम धातु में आंग उपसर्ग लग गया तो बन गया आगम्य भी बन सकता है, आगत्य भी बन सकता है। तो आगत्य और आगम्य दोनों ल्यप प्रत्यय के सिद्ध रूप हैं। यहाँ पूछ रहा है कि आगत्य में कौन सा प्रत्यय है, तो आपको ल्यप लिखना है। धातु पूछे तो गम धातु है और उपसर्ग पूछे तो अंग उपसर्ग है। अंग उपसर्ग पूर्वक गम धातु से ल्यप प्रत्यय लग करके आगत्य बनेगा। ऐसे गम धातु से क्त्वा लगाएंगे तो गत्वा बनेगा, और हस धातु से क्त्वा लगाओ हसित्वा बनेगा, पठ से त्वा लगाओ पठित्वा बनेगा। लेकिन ल्यप में, ल्यप में आगे यदि किसी में भी यदि आगे उपसर्ग जुड़ जाए और उपसर्ग के बाद फिर आप उसमें कोई प्रत्यय जोड़ रहे हैं तो केवल ल्यप ही जुड़ेगा। करके, पढ़ के, लिख कर, चल कर, ऐसा अर्थ देता है। जैसे प्रकृत्य, अनुभूय, आनीय, आगत्य, आगम्य, प्रपठ्य, इन सब में ल्यप प्रत्यय है। कर लेंगे। अब पच्चीसवां प्रश्न है, बिभ्यत शब्द में मूल धातु एवं लकार कौन सा है? बिभ्यत में कौन सी मूल धातु है, कौन सा लकार है? तो आप ये जानते हैं भी धातु है, भी धातु, और भी धातु का रूप चलेगा बिभेति, बिभीतः, बिभ्यति। अब इसको आप बिभेति, बिभीतः, बिभ्यति, ये भी धातु का है, डरना अर्थ में जुहोत्यादि गण की धातु है। तो यहाँ बिभ्यत में मान लो आपको वचन पूछे तो बहुवचन लिखना है, पठत की तरह एक वचन मत लगाइएगा, एक वचन में बनेगा बिभेति, बिभीतः, बिभ्यति, बिभेषि, बिभीथः, बिभीथ, बिभेमि, बिभीवः, बिभीमः, ये भी धातु का है। यहाँ तो बड़ा अच्छा किया कि केवल ये पूछा है कि बिभ्यत में कौन सी धातु है, भला ये नहीं पूछ लिया है कि बिभ्यत में कौन सा वचन है। अब बिभ्यत में वचन पूछ लेता तो सब लोग लिख देते एक वचन, का पता अगली बार बिभ्यत में वचन पूछे तो आप लिख, लिखना भी धातु का लट लकार है, प्रथम पुरुष का बहुवचन का रूप है। अब मैं आगे बढ़ूं, आपको ये मैं निवेदन करूं कि वीडियो बहुत बड़ी हो जाती है, तीस प्रश्न होते हैं, आपको व्याख्या करके देना होता है, इसलिए थोड़ा सी वीडियो बड़ी ज़रूर हो जाती है, लेकिन तीस प्रश्नों में भी आपको सैकड़ों प्रश्न मिल जाएंगे ऐसी उम्मीद है, और ऐसे प्रश्न मिल जाएंगे जो आपकी परीक्षा में आपका बेड़ा पार कर सकते हैं। तो चलिए ठीक है, ध्यान रखिएगा ये परीक्षा केवल परीक्षा पास करने के लिए नहीं, इस परीक्षा से आपका करियर बनेगा, इसी परीक्षा से आपकी शादी होगी, इसी परीक्षा से आपके आगे बच्चे होने वाले हैं, इसी परीक्षा से आपको नौकरी चाकरी मिलेगी, इसी परीक्षा से आपकी समाज में कीमत बढ़ेगी, महतारी बाप की नज़रों में आप उनके अच्छे सुयोग्य बालक कहलाएंगे, अपनी पत्नी के नज़रों में अच्छे पति कहलाएंगे। तो सवाल सिर्फ पढ़ने का नहीं है कि नब्बे नंबर पा करके पास हो जाओ, सवाल आपको पूरी ज़िंदगी भर के कैरियर का है। इसलिए चालीस पचास मिनट आप व्हाट्सएप चला के बर्बाद कर देते हैं। ऐसे जितने में जितना आधे घंटे मान लो वीडियो होगी चालीस मिनट की, आपको लगता होगा कि भाई ये बड़ा टाइम वेस्ट हो जाता है। तो जितना चालीस मिनट में तो एक बार आप अपनी गर्लफ्रेंड को फ़ोन लगाते होंगे तो डेढ़ घंटा बतियाते होंगे। तो समझ लो कि चालीस मिनट अपनी ज़िंदगी भर के कैरियर के लिए साठ साल के लिए नौकरी मिल जाएगी महेश कुमार। इसलिए कृपया ध्यान दे करके पढ़ते रहिए, नहीं जौन पार्वती आएगी तुम्हारा ऐसा काट काटेगी, ऐसा मार मारेगी कि कहेगी कि पता नहीं हमारा कौन भाग्य खराब रहा कि तुम्हारे साथ मोर ब्याह हो गया। ऐसा तुम्हारी पत्नी ना कहे, इसके लिए आपको पढ़ना चाहिए। मैं बीच बीच में इसलिए आपसे चर्चा करता हूं कि आपको जैसे व्याकरण अध्ययन के कौन प्रयोजन है, व्याकरण अध्ययन के पांच मुख्य प्रयोजन बताए गए, ऐसे ही आपको वीडियो सुनने के और वीडियो देखने के कौन से प्रयोजन है ये ध्यान रखना, क्योंकि प्रयोजन मनुद्देश्य मंदोपि न प्रवर्तते, प्रयोजन को जाने बिना कोई मंद मूर्ख आदमी भी नहीं प्रवृत्त होता। तो मैं इसको ये बताता हूँ कि यह UP TET की परीक्षा या TGT, PGT, UGC, NET, JRF की परीक्षा आपके पूरे करियर को, आपके पूरे ज़िंदगी को प्रभावित करने वाली, इसलिए आपको पढ़ना चाहिए। और ध्यान रखिएगा, एक प्रैक्टिस सेट मैं आपको दूंगा दिसंबर के पहले सप्ताह में, उसको भी एक बार आप अवश्य देख करके जाइएगा, क्या पता वो प्रैक्टिस सेट आपकी इस पूरी परीक्षा रूपी वैतरणी को पार कर दे। भारतीय भाषाओं की जननी है। अगला प्रश्न है, भारतीय भाषाओं की जननी है। भारतीय भाषाओं की जननी हिंदी, द्रविड़, संस्कृत, पंजाबी, ये तो कोई भी आदमी बता देगा, जो गांव में भैंस चराते हैं वो लोग बता देंगे कि भारतीय भाषाओं की जननी संस्कृत है। ऐसे ही सवाल पूछ लिया, बड़ा अच्छा किया, आप लिखिए संस्कृत को लगा के आइए। और उनकी बिटिया है हिंदी, बाकी सारी भारतीय भाषाएं संस्कृत से निकली हैं, ऐसा हम भर नहीं कहते, सारे भाषा वैज्ञानिक कहते हैं। प्राचीन भारतीय भाषाओं का स्वरूप ऋग्वेद से प्राप्त होता है और ऋग्वेद ही सबसे प्राचीन वेद है। अतः भारतीय भाषाओं की जननी संस्कृत है। संस्कृत शब्द सम उपसर्ग पूर्वक क्री धातु से क्ता प्रत्यय लगाएंगे तो आपको संस्कृतम बन जाएगा। तो सारी भाषाओं की उत्पत्ति संस्कृत से हुई है, इसलिए आपको भारतीय भाषाओं की जननी के रूप में संस्कृत को लगा लगाइए, उत्तर लगाइए बी वाला विकल्प। अगला प्रश्न है कि सबसे प्राचीन वेद है। अभी अभी मैं इसकी व्याख्या कर रहा था कि सबसे प्राचीन वेद कौन सा है, इसका उत्तर आपको नहीं बताऊंगा, आपको बताना पड़ेगा। जल्दी बताइए सबसे प्राचीन वेद कौन है? ऋग्वेद है कि यजुर्वेद है कि सामवेद है कि अथर्ववेद है? चार ही वेद हैं और छह शास्त्र हैं, छह वेदांग हैं। आप ध्यान रखिएगा, सबसे प्राचीन वेद जब आपसे पूछे तो आपको ऋग्वेद लिखना है। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है, जिसका विभाजन दो रूपों में हुआ, एक अष्टक में और एक मंडल में। यदि ऋग्वेद में आठ अष्टक हैं, चौंसठ अध्याय हैं और दस हज़ार पाँच सौ बावन मंत्र हैं, और मंडल के क्रम से देखें तो इसमें दस मंडल हैं और पचासी अनुवाक हैं, दस सौ अट्ठाईस सूक्त और दस हज़ार पाँच सौ बावन मंत्र हैं। अब यजुर्वेद को अध्वर्यु अध्वर्युवेद भी कहते हैं। यजुर्वेद की दो शाखाएं हैं, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। सामवेद, इसमें गीत युक्त मंत्रों का वर्णन है, इसमें ये गायन का वेद कहा जाता है। गायन का वेद, मान लो पूछे गायन का वेद किसे कहते हैं, सामवेद को।
और पूछे यज्ञों का वेद कौन है तो यजुर्वेद है। और अथर्ववेद सबसे अर्वाचीन यानी नया है। सबसे प्राचीन ऋग्वेद है और सबसे अर्वाचीन क्या है, नया कौन सा है, अथर्ववेद है। तो अथर्ववेद की नौ शाखाएं बताई गई हैं। ये तो सबसे प्राचीन वेद पूछा तो ऋग्वेद लिखना है, सबसे अर्वाचीन वेद पूछे तो अथर्ववेद लिखना है, कितने वेद हैं पूछे तो आपको चार वेद लिखने हैं। अब आगे आइए, शतृ प्रत्यय युक्त शब्द कौन सा है? अर्थात आपको इन चार विकल्पों में कथिता, कर्तुम, पठन और पठित्वा ये चार विकल्प लिखे हैं। वो पूछ रहा है कि ये बताइए कि चारों में शतृ प्रत्यय किसमें है। आप देखिए कथिता, पठिता, लिखिता, चलिता, नीता, पीता, खादिता ऐसे आए तो इनमें क्ता प्रत्यय है। भूतकालिक कृदंत है, क्ता और क्तवतु भूतकाल का अर्थ देते हैं। तो कथिता में तो आपको क्लियर हो गया कि क्ता प्रत्यय है। और कर्तुम बी वाला विकल्प देखो लिखा है कर्तुम, तो कर्तुम, पठितुम, लेखितुम, चलितुम, भवितुम, नेतुम, द्रष्टुम, पातुम, खादितुम, ये सब में क्या है, तुमुन है। तो कर्तुम में भी क्या हो गया, तुमुन हो गया। इसका मतलब कर्तुम में तुमुन हो गया। अब क्षत्रिय प्रत्यय पठन, लिखन, चलन, गच्छन, भवन, नयन, तो परस्मैपदी धातुओं से क्षत्रिय प्रत्यय और आत्मनेपदी धातुओं से शानच प्रत्यय लगता है। ये वर्तमान कालिक प्रत्यय हैं क्षत्रिय और शानच दोनों। इनकी सत संज्ञा है, तौ सत इस सूत्र से सत संज्ञक पत्र प्रत्यय कहे जाते हैं। और क्ताक्तवतु की निष्ठा संज्ञा है। सुनते रहिए, क्या पता अगली बार परीक्षा में पूछ ले कि क्ताक्तवतु की क्या संज्ञा, तो निष्ठा संज्ञा। क्षत्रिय शानच की क्या संज्ञा, तो सत संज्ञा। वर्तमान कालिक प्रत्यय कौन से हैं, क्षत्रिय शानच। भूतकालिक प्रत्यय कौन से हैं, क्ताक्तवतु। तो पठन ये सी वाला विकल्प सही होगा। और सत्य प्रत्यय शब्द कौन सा है, सी। अब अट्ठाईसवें में है पठित्वा, तो अब ये जान लीजिए पठित्वा, लिखित्वा, चलित्वा, गत्वा, नीत्वा, पीत्वा, खादित्वा, इस सब में क्त्वा है, ये पढ़ चुके हैं आप। तो आप जाने रहिए कि मान लो शतृ प्रत्ययुक्त शब्द पूछे तो पठन लगाना है, मान लो क्ता प्रत्यांत पूछता तो कथिता लगाते, तुमुन प्रत्यय किसमें है ऐसा पूछता तो कर्तुम लगाते, त्वा प्रत्यय किसमें है ऐसा पूछता तो आपको पठित्वा लगाना था। अब आप जान गए कि यहाँ अट्ठाईसवें का उत्तर सी होगा, क्योंकि शतृ प्रत्ययुक्त शब्द पूछ रहा है तो आपको पठन लिखना है। उबन तो नहीं लग रही है? हाँ, डर नहीं लग रहा ना? हाँ, डरिए मत, आराम आराम से पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं। और मान लो आपको कहीं काम में जाना है, कोई ज़रूरी फ़ोन वोन आ गया है तो आप बीच में फ़ोन वोन निपटाते रहिए, लेकिन पढ़ना ज़रूर है। अभी तो मैं आपको पूरे पेपर की व्याख्या दे रहा हूँ। सिर्फ पेपर की व्याख्या देने के पीछे का मकसद है कि आपको क्लियर हो जाए कि सवाल आता कहाँ कहाँ से है। पर्यायवाची से आता है कि विलोम से आता है कि संधि से आता है कि समास से आता है कि संख्या से आता है, स्वर से आता है, प्रत्याहार से आता है, माहेश्वर सूत्र से आता है। जब आप पेपर की व्याख्या बस पढ़ लेंगे तब आप क्लियर हो जाएंगे और बहुत सारे प्रश्न आपके ऐसे आ जाएंगे। भाई तीस ही प्रश्न के लिए आपको संस्कृत पढ़नी है, थर्टी प्रश्न ही संस्कृत आपको देगी, तो थर्टी में थर्टी भी दे सकती है यदि आप उसके साथ डर्टी काम ना करें तो। यदि आप उसके साथ बढ़िया से ईमानदारी से केवल ऑनलाइन भी जुड़े हैं और, और स्पेशल सब वीडियो को पढ़ना है तो आप ये जानते हैं कि यूपी, UP TET के लिए और UGC के लिए SANSKRITGANGA का जो ऐप था, SANSKRITGANGA, आप प्ले स्टोर में जाके SANSKRITGANGA ऐप को डाउनलोड करके तो वहाँ पूरे UP TET की वीडियो सबके लिए निःशुल्क हैं और UGC के लिए भी निःशुल्क हैं। आप उसको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। कम से कम परीक्षा तक तो हम आपको निःशुल्क दिए रहेंगे, आगे देखा जाएगा तब का तब, जब आगे आएगी तब बात करेंगे।
फिलहाल समुद्र शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होता है पूछ रहा है। देखो पर्यायवाची से सवाल आ गया। अब समुद्र शब्द का पर्यायवाची निशिचरा है कि दिनकरा है कि सुधाकरा है कि रत्नाकरा है। देखिए निशिचर माने क्या होता है, घर में हमारी अम्मा डांटा करती थी हमको, तय निशाचर हो गए। निशिचर का मतलब जो निश माने रात में, चर माने चले, तो रात में चलने फिरने वाले निशाचर कहे जाते हैं। यदि आप रात भर जगते हैं मतलब आप भी निशाचर हैं, तो बेहतर होगा कि आप रात में सोएं, दिन को चलें। दिन में हो तो दिनकर माने होता है सूर्य और निशिचर माने होता है राक्षस, और रत्नाकर आकर माने होता है खजाना, रत्नों का खजाना, और रत्नों का खजाना माना जाता है समुद्र। क्यों? क्योंकि जब समुद्र मंथन हुआ था तो उसमें से चौदह रत्न निकले थे, याद है ना? तो उन चौदह, अभी भी ऐसा नहीं कि सारा रत्न निकल गया, आज भी आप जाओ समुद्र में मंथन करो शायद आपको भी एक आध रत्न मिल जाएगा, लेकिन पता चले कि समुद्र में तुम्हें का मत ही डाब है, समुद्र में जाओ रत्न लेने तो आप ही चले जाओ। तो बेहतर होगा कि यदि आप भी कोई मंदराचल पर्वत लेकर के पहुँचें और मंथन करें तो शायद आप लक्ष्मी निकले, और शायद लक्ष्मी निकले तो आपको मिल जाओ। कौस्तुभ मणि भी निकल सकती है, उच्चैःश्रवा घोड़ा निकल सकता है, आपको ऐरावत हाथी निकल सकता है। ये सब समुद्र मंथन से निकले हुए चौदह रत्न हैं। तो यदि आपको भी लक्ष्मी चाहिए तो निश्चित रूप से आपको भी समुद्र मंथन करना होगा। मेरा मतलब सिर्फ ये है कि इस परीक्षा रूपी समुद्र का मंथन करो तो निश्चित रूप से इससे भी रत्न निकलेंगे, और क्या पता शायद कोई लक्ष्मी ही निकल ही आए। और भाई आप नौकरी पाएंगे तो क्या है, लक्ष्मी तो है। और ये परीक्षा, ये परीक्षा भी एक समुद्र ही है, और इस समुद्र में आपको मंथन करना होगा। और एक बार यदि आप मंथन कर गए गुरु तो बहुत सारे रत्न निकलते हैं। देखिए खोज तो समुद्र मंथन में अमृत की करनी थी, अमृत निकालना था उनको, लेकिन अमृत के साथ साथ सब कुछ बोनस मिल गया। अमृत भी मिला, लेकिन अमृत के पहले हलाहल विष भी तो मिला, लक्ष्मी भी तो मिली, बहुत सारी चीज़ें मिली, कुछ अच्छी भी मिली, कुछ बुरी भी मिली, लेकिन सब रत्न कहे गए। रत्न का मतलब ही होता है जिसके समान और कोई दूसरा ना हो। तो हलाहल विष के समान भी कोई दूसरा विष नहीं था। विषों में हलाहल विष रत्न के समान है। तो मैं समुद्र की चर्चा कर रहा था। रत्नाकर, रत्नाकर ये, ये, ये समुद्र का पर्यायवाची है, और सुधाकर ये पर्यायवाची है चंद्रमा का। तो आप देखें समुद्र का पर्यायवाची अब्धि, अकूपारः, उदधि, सिंधु, सागरः, अर्णवः, रत्नाकरः, जलनिधि, पारावारः, सरस्वान, ये सारे पर्यायवाची समुद्र के हैं। और रात्रिचरः, नक्तंचरः, निशाचरः, रजनीचरः, ये सब निशाचर यानी राक्षस के पर्यायवाची हैं। सूर्य का पर्यायवाची आदित्यः, सविता, भास्करा, दिनमणि, विवस्वान, हरिः, मार्तंडः, इनः, पतंगः, भगः, सूरः, रवि, दिनकरः, भानु, प्रभाकरः, अंशुमाली। तो ये दिनकर सूर्य का है, और इतने सारे जो मैं पर्यायवाची पढ़ रहा था वो भी सब सूर्य के हैं। सुधाकर चंद्रमा को कहते हैं, शशि, मृगांका, विधु, निशाकरा, रजनीशा, ये सब चंद्रमा के पर्यायवाची हैं। मित्रों वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है, आखिरी प्रश्न है, मैं आपसे निवेदन कर लूं, आज यहीं पर विराम लेंगे। फिर भूतबली पद में कौन सा समास है, अब यही भाव की तत्पुरुष समास की बहुव्रीहि के द्वंद्व, तो ध्यान रखिएगा। भूतेभ्यः बलि भूत बलि, इसमें चतुर्थी तत्पुरुष समास है। और भूत बलि में पूछा या गो हितम में पूछे तो चतुर्थी तदर्थार्थ बलिहित सुख रक्षित ही सूत्र आपने पढ़ा होगा। तो ये ये प्रतिदिनम उपगंगम उपतटम सम्य व्ययी भाव है। भूत बलि सूर्योदय या राजपुरुषा ये सब तत्पुरुष के उदाहरण हैं। जितेंद्रिय घनश्यामा ये सब जितेंद्रिय इत्यादि ये बहुब्रीही का उदाहरण है। और इसी तरह राम कृष्णौ या धव खदिरौ पाणी पाणीपादम इत्यादि किसके उदाहरण हैं? द्वंद्व के। तो मित्रों, आज ये रहा आपके सामने एक मॉडल पेपर की व्याख्या जो फरवरी 2014 में प्राथमिक स्तर के लिए हुई थी। UP TET की परीक्षा में 30 प्रश्न, आप इनको देखें। इसी प्रकार के और जो पेपर बचे हैं उनकी भी व्याख्या मैं यथा समय आपके सामने प्रस्तुत करता रहूँगा। और प्रतीक्षा करिए दिसंबर के फर्स्ट वीक में SANSKRITGANGA द्वारा प्रकाशित होने वाले उस मॉडल पेपर की, उस प्रैक्टिस सेट की, जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। बस आज इतना ही। नमः संस्कृताय, नमः संस्कृताय, नमः संस्कृताय।